Hello everyone, welcome back to this channel. ये है O2 IAS Academy, मेरा नाम है कृतिका और यहाँ पर हम लोग हिमाचल के Current Affairs डिस्कस करते हैं। अब इसमें जो प्रीलिम्स हैं उसकी भी तैयारी होगी, एज वेल एज जो मेंस रिलेटेड आपके Current Affairs हैं वो भी हम लोग डिस्कस करेंगे। एच एस की जो नोटिफिकेशन है वो भी आ चुकी है 2023 की, सो अपने फॉर्म्स जो हैं वो टाइमली फिल कर लेने हैं। अगर कोई उसमें इशू आता है तो कमेंट ड्रॉप कीजिएगा, हम लोग जो है उसमें देखेंगे कि किस तरीके से इशू को रिजॉल्व किया जाए। ठीक है, बाकी तैयारी करनी है अच्छे से और ये जो Current Affairs हैं ये ज़रूर पढ़ के जाना है, ये आपको हेल्प करेंगे। स्टैटिक भी इसमें कवर हो जाता है एज वेल एज जो आगे आपका करंट है वो भी इसमें साथ साथ में रहता है। ठीक है, तो इन लेक्चर्स की अगर मैं बात करूं तो ये आपका हर एक वीक में एक आता है। आज हम लोग first to fifteenth of May के Current Affairs देखेंगे। कभी कभी न्यूज़ स्टेट छोटा है तो छोटी न्यूज़ रहती है, आपके पीपल, इवेंट्स, क्या क्या न्यूज़ में रहा है वो वो अलग से इसकी प्लेलिस्ट बनी हुई है, इसको भी चेक कर सकते हैं। एज वेल एज कंपाइलेशन भी अवेलेबल है जो कि आपको आ, हमारी मोबाइल एप्लीकेशन पर भी मिलती है, एज वेल एज टेलीग्राम के ऊपर मंथली इसकी मैगजीन भी आती है <clears throat> तो उसको भी आप वहाँ पे चेक कर सकते हो। एच एस की टेस्ट सीरीज़ अवेलेबल है, उसके फ्री रिसोर्सेज में आपको बहुत सी चीज़ें मिलेंगी। पिछले दस साल के जो एच एस के क्वेश्चन पेपर्स हैं वो भी अवेलेबल हैं, एज वेल एज आपके जो ये Current Affairs हैं ये भी मिलते हैं। टेस्ट सीरीज़ को ज़रूर चेक कीजिएगा, टॉपिक वाइज बनाई गई है ताकि आप जो है अच्छे से प्रिपेयर कर सकें। एज वेल एज इसमें hpgk, C SAT, full length सब कुछ ही इंक्लूडेड है। Do check it out once. तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की पहली न्यूज़ के साथ में। ये है Atal tunnel planning area constituted. So अभी आप लोग सिंस अगर घूमने गए हैं तो आपने अटल टनल तो देखी होगी, बहुत ही फ्यूचरिस्टिक तरीके से बनाई गई है, बहुत ही खूबसूरत है। और अब क्या है कि अब इतने सारे टूरिस्ट जो हैं वो आगे जाते हैं और क्या ये जो इतने सारे लोग जा रहे हैं इनके लिए होम स्टे, ये वो बहुत सारी चीज़ें हमें वहाँ पर बनानी पड़ेंगी। ठीक है, टूरिज्म को बेसिकली हम ज़्यादा एक्सप्लोर यहाँ पर करना चाहते हैं। तो ये जो न्यूज़ है ये क्या कहती है, तो सबसे पहले बेसिक्स देखते हैं। अटल टनल को हम लोग रोहतांग टनल के नाम से भी जानते हैं। फिर दूसरी बात आ गई, ये आपकी 9.02 किलोमीटर्स लंबी है। ये आपकी कनेक्ट करती है यहाँ पर आपके कुल्लू को और ऊपर आपका लाहौल एंड स्पीति को। फिर ये कौन सी रेंजेस यहाँ से आ रही हैं, तो ये हैं आपकी पीर पंजाल रेंजेस, जिनके बीच में ये आपकी जो टनल है ये बनाई गई है। अब इससे बेसिकली हुआ क्या, इससे कनेक्टिविटी बढ़ गई। रोहतांग पास जो है उसको बाईपास करके ये टनल बनाई गई। अब इससे कनेक्टिविटी साल में लाइक बारह महीने जो है वो लाहौल स्पीति और कुल्लू के बीच में बनी रहती है। तो टूरिस्ट जो है वो भी यहाँ पर जाता है, जिसकी वजह से जो रश कह सकते हैं हम लोग वो ज़्यादा यहाँ पर बढ़ गया है। तो इसी के लिए अब जो town and country planning act है उसमें कहा गया कि आगे जो भी इसमें होम स्टे होटल्स बनने वाले हैं उसकी मैनेजमेंट प्रॉपरली करनी है। उसी मैनेजमेंट को किस तरीके से रेगुलेटेड वे में किया जाए, इसी के बारे में इस न्यूज़ में बात की गई है।
तो सबसे पहले यहाँ पर कुछ एरियाज जो हैं उनको बताया गया है फ्रीज एरियाज या फ्रोजन एरियाज उनको कहा गया, यानी कि बहुत ऐसे इंपॉर्टेंट इकोलॉजिकली इतने इंपॉर्टेंट रीजन्स हैं जिनको फ्रीज किया जाएगा, यानी कि वहाँ पे कोई भी कंस्ट्रक्शन नहीं की जाएगी, चाहे वो आपका होम स्टे हो, होटल हो, कोई भी और एक्स्ट्रा चीज़ है टूरिज्म के लिए, वो वहाँ पर कंस्ट्रक्ट नहीं की जाएगी और जो है कोई भी एक्सपेंशन प्लान वहाँ पे नहीं रखा जाएगा। अब एनजीटी जो है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रिक्ट है इन हिमालयाज़ को लेके। ऐसा क्यों है? क्योंकि जैसे हम लोग हिमाचल में देखते हैं, जब भी हम लोग जाते हैं फ्रॉम साउथ टू नॉर्थ तो आपकी जो एलिवेशन है वो इंक्रीज होती जाती है। यहाँ पर आपके शिवालिक्स हैं, फिर यहाँ से ऐसे आपके धौलाधार आते हैं, पीर पंजाल है, ग्रेटर हिमालयन रेंज है और सबसे ऊपर आपकी ज़ांस्कर रेंज है। तो ये इकोलॉजिकली बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव एरियाज़ हैं, इनमें अगर थोड़ी सी भी डिस्टर्बेंस होती है तो नेचर पे बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है। हम लोग बहुत सारे लैंडस्लाइड्स, एवलांच और बहुत सारे यहाँ पर डिज़ास्टर्स देखते हैं। तो इसी के लिए जैसे जो आपका ये टनल को क्रॉस करना है, यहाँ पे सिर्फ दिन में हज़ार व्हीकल्स इसको कर सकते हैं, ऐसे भी एनजीटी ने कुछ यहाँ पर जो बाउंडेशंस हैं वो लगाए हुए हैं, है ना। तो इसी के लिए इस तरीके के रूल्स एंड रेगुलेशन हो गए, और जैसे हम लोग ये आपका रेगुलेटेड ग्रोथ यहाँ पर करना चाहते हैं, ये सारे लेकर आते हैं ताकि इकोलॉजिकली सेंसिटिव एरिया है, इसकी कॉन्सिक्वेंसेज जो है हमें बाद में देखने को मिलेंगी और उस वो कॉन्सिक्वेंसेज हो ही ना, उनको अवॉइड करने के लिए जो है ये यहाँ पर सारी चीज़ें की जा रही हैं। तो लैंड यूज़ जो है उसको सिस्टमेटिक तरीके से रेगुलेट किया जाएगा। नेक्स्ट हमारी न्यूज़ कहती है हिमाचल में जो कैंसर रेट है वो 2.2% है, विच इज़ वेरी वरिसम। तो सबसे पहले रीजंस हमें जानने की ज़रूरत है कि क्या ये है, क्यों ऐसा है कि जो आपका इंडिया है उसकी नेशनल जो आपकी एवरेज है वो 0.6 है, लेकिन जब हम हिमाचल की बात करते हैं वो तो 2.2 है, जो कि काफ़ी ज़्यादा है। ये वरिसम भी है, क्या इसके रीजंस हैं और कैसे इसको ठीक करना है। ठीक करना है यानी कि पहले कुछ मेजर्स लेने हैं और फिर जो है आपका हेल्थ केयर भी इतना इम्पोर्टेंट हो, लाइक like, इतना स्ट्रॉन्ग हो कि इसको होल्ड कर सके। तो बेसिकली अब क्या है, सबसे पहला आएगा प्रिवेंशन। प्रिवेंशन के लिए हमें चाहिए होंगे रीजंस, और फिर अभी जो ये 2.2% है, जो ग्रोथ रेट है या आपका कैंसर का रेट है, इसको किस तरीके से मैनेज किया जाए, क्या हमारे पास में इतना हेल्थ केयर डेवलप्ड है कि वो इसको मैनेज कर सकता है। तो गवर्नमेंट की सबसे पहली प्रायोरिटी क्या रहेगी, सबसे अच्छी फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करना कॉर्नर की, आपका जो स्टेट है उसके कॉर्नर में।
नेक्स्ट हमारी न्यूज़ आती है कि हिमाचल में कैंसर रेट जो है वो 2.2% है। अगर नेशनल एवरेज देखा जाए तो 0.6% है। अगेन हिमाचल जो है वो काफ़ी ज़्यादा है। तो सबसे पहली बात ये चिंता का विषय तो है ही है। दूसरा आता है कि सबसे पहले हमें रीजंस पता करने होंगे कि इसका कारण क्या है, फिर हमें प्रिवेंशन कि किस तरीके से इसको प्रिवेंट किया जाए वो है। लेकिन अभी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो है कि ये कैंसर रेट है, इसका मतलब ये है कि जितने भी लोग यहाँ पर कैंसर से ग्रसित हैं उनके लिए हेल्थ की जितनी भी फैसिलिटीज़ है, हेल्थ केयर है, वो प्रोवाइड करना। तो गवर्नमेंट जो है यहाँ पर पूरी कोशिश कर रही है कि जो आपका हमारा स्टेट है उसके कॉर्नर तक, हर एक कॉर्नर तक इस तरीके की फैसिलिटीज़ जो है वो प्रोवाइड की जाए। पहला स्टेप ये रहेगा, फिर जो है रीजंस देखे जाएंगे, प्रिवेंशन के ऊपर यहाँ पर काम किया जाएगा। बट अगेन ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है प्रीलिम्स के लिए भी कि हिमाचल का जो कैंसर रेट है वो काफ़ी ज़्यादा है नेशनल एवरेज से, which is 2.2%। Next हम लोग आगे बढ़ते हैं। हम लोग जानते हैं आईआईटी मंडी बहुत सारी चीज़ें करता रहता है और यहाँ पर उन्होंने फ्रांस की एक यूनिवर्सिटी के साथ में मिलके एक एल्गोरिथम डेवलप किया है जो आपका heating ventilation air conditioning system है उसके लिए। आसान भाषा में, बहुत ज़्यादा घुसना नहीं है इसमें, थोड़ा सा पता होना चाहिए। वो ये है कि जैसे हम अगर बाहर की कंट्रीज़ की बात करते हैं, हम तो अभी डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं, वहाँ पर हीटिंग वेंटिलेशन और एयर कंडीशनिंग सिस्टम्स लगे होते हैं ऑलमोस्ट हर एक घर में, है ना। और इनमें अगर कोई इशू आ जाता है, कोई इसका फेलियर रहता है, उसको डिटेक्ट कर पाना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। तो इन्होंने मिलके एक इस तरीके का एल्गोरिथम बनाया है जो कि खुद ही डिटेक्ट करेगा और डायग्नोज करेगा कि इस पूरे ऑपरेशन में इशू क्या आया है। तो उसके लिए जो इन्होंने सिस्टम डेवलप किया उसी के ऊपर ये जो है रिसर्च यहाँ पर कर रहे हैं। नेक्स्ट हम लोग आगे बढ़ते हैं कि Himachal Pradesh ने एक एमओयू साइन किया है और यहाँ पर ये एक पोर्टल बनाना चाहते हैं जिसका नाम है Him Data Portal. अब हिमाचल में बहुत सारे डिपार्टमेंट्स हैं और उनको इंटरकनेक्ट करने के लिए ताकि जो गवर्नेंस है वो ईजी हो जाए, ये एक गुड गवर्नेंस के लिए इनिशिएटिव है। हिमाचल गवर्नेंस में अच्छा है इनफैक्ट, और बहुत सारे अवार्ड्स भी दिए जाते हैं। तो उसी में एक और स्टेप जो है that is Him data portal, कि एक ही पोर्टल के ऊपर बहुत सारा जो मल्टीपल डेटा हमारे पास अलग अलग डिपार्टमेंट्स का है वो एक ही जगह यहाँ पर इकट्ठा हो जाएगा, जिससे कि काफ़ी ज़्यादा हेल्प डिपार्टमेंट्स को मिलेगी, एज वेल एज जो लोग हैं उनकी जितनी भी डे टू डे प्रोसेस है वो भी ईजी हो जाएगा। इसी में आपका हिम पल्स आ जाएगा, हिम परिवार है, तो ये सारा डेटा एक ही जगह आ जाएगा। नेक्स्ट आता है कांगड़ा का योल शेड्स कैंटोनमेंट टैग। तो सबसे पहले आसान भाषा में आपने लक्ष्मीकांत पढ़ी होगी और उसमें आप अर्बन गवर्नमेंट बॉडीज जो है वो पढ़ते हैं, तो उसमें आती है आपकी म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन है, म्यूनिसिपैलिटीज़ हैं, और उसमें से एक होता है आपका कैंटोनमेंट बोर्ड। तो ये ना ब्रिटिशर्स के टाइम पे था जब भी उन्होंने कैंटोनमेंट्स बनाए। हिमाचल में हम लोग जानते हैं सबाथू में है, 1815 में सबसे पहला जो आपका गोरखा रेजिमेंट, नसीरी रेजिमेंट है, उनके उनका पहला कैंटोनमेंट जो है वो खोला गया यहाँ पर। वैसे ही जो आपका हिमाचल है, इसमें हिमाचल में सात ऐसे कैंटोनमेंट एरिया है। अब इशू क्या आता है? इशू ये आता है कि यहाँ पे रहने वाले जो सिविलियंस हैं वो किसी भी गवर्नमेंट वेलफेयर स्कीम का फ़ायदा नहीं उठा सकते, क्योंकि इनका अपना सा एक लाइक हायरार्की रहता है, जिसमें एक आपका प्रेसिडेंट का कैंटोनमेंट बोर्ड है, फिर चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर आ गया। इस तरीके से इनकी हायरार्की जो है वो डिफरेंट रहती है म्यूनसिपैलिटी से, पंचायत से, है ना। तो ये जो वेलफेयर स्कीम्स हैं उनका फ़ायदा नहीं उठा पाते। वैसे हिमाचल में और भी हैं, कसौली, डगशाई, सबाथू, जतोग, योल और आपका बकलो एंड डलहौजी। तो इन्होंने जो योल है, इन्होंने कहा कि हमें कैंटोनमेंट का ये जो दर्जा है ये यहाँ पर नहीं चाहिए, इसको यहाँ पर हटा दिया जाए, इसको अब एक मिलिट्री स्टेशन कहा जाएगा। तो बोला कैंटोनमेंट जो ये नाम है ये ब्रिटिशर्स के ना टाइम से चलता आ रहा है, पहले बोलते ये बंदिशें थी और उसके बाद में जो है इसको अर्बन गवर्नमेंट की फॉर्म में यहाँ पर कन्वर्ट कर दिया गया, इसलिए हम चाहते हैं कि इससे हमें यहाँ पे जो है हटा दिया जाए, तो वो यहाँ पर हटाया गया है। अब हिमाचल में छः कैंटोनमेंट बोर्ड्स हैं, कसौली, डगशाई, सबाथू, जतोग, बखलो और आपका डलहौजी। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अगली हमारी न्यूज़ है plastic waste piling up, Himachal yet to be disposable units. तो ये न्यूज़ कहती है कि हिमाचल में क्या है, प्लास्टिक को आगे मैनेज कैसे करना है उसके लिए इंपॉर्टेंट इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, जो भी आपकी फैसिलिटीज़ हैं वो नहीं है, यानी कि वेस्ट डिस्पोजेबल डिस्पोज कैसे किया जाए उसके ऊपर बहुत सारे सवाल उठाए जाते हैं। अर्बन लोकल बॉडीज जो है वो भी मैक्सिमम वेस्ट जो है रिवर्स में डंप कर देती हैं। तो इसी के लिए बोलते हमें क्या है, प्लास्टिक श्रेडर्स हो गए, डस्ट रिमूवर्स, बेलिंग मशीन्स, इस तरीके का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो होना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है, जिसको यहाँ पर इंस्टॉल किया जाए और यूज़ किया जाए। क्योंकि अभी जो है पीछे हमने थोड़े दिन पहले भी न्यूज़ पढ़ी थी कि जो आपका सैटेलाइट है उससे एक व्यू देखा गया और देखा गया बहुत बड़े बड़े डंप्स जो हैं प्लास्टिक के बने हुए हैं अर्बन लोकल बॉडीज़ ने, कांगड़ा में हो गया या फिर आपके बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो रिवर्स हैं उनमें डंप करके रखा है। तो उसको जो है यहाँ पर ठीक करने की ज़रूरत है और गवर्नमेंट को उसके ऊपर ध्यान देने की ज़रूरत है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, Palampur institute to work with ISRO centre. तो यहाँ पर स्पेस एप्लीकेशन सेंटर है इसरो का, वो और हमारी सी एस I R है वो मिलके काम कर रहे हैं फेनोमेट स्टेशन के ऊपर, जो कि सबसे पहले इसकी लोकेशन हमें याद होनी चाहिए कहाँ पर है। तो ये आपका बाबा बालकनाथ टेम्पल, देवट सिद्ध हमीरपुर, तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट टेम्पल भी हम लोग जानते हैं। तो वहाँ पर ये जो है आपका फेनोमेट स्टेशन लगाया गया है, प्रोजेक्ट जो है वो चल रहा है। बेसिकली होगा क्या, यहाँ पर एक कैमरा रहेगा और बहुत सारी चीज़ें रहेंगी जो आसपास के एरिया को मॉनिटर करती रहेंगी, वहाँ पे एयर टेम्परेचर कितना है, रिलेटिव ह्यूमिडिटी कितनी है, रेनफॉल, एक्टिव फोटोसिंथेसिस, रेडिएशन, इस तरीके से बहुत सारे पैरामीटर्स को वहाँ पर लिखा जाएगा। बेसिकली डेटा सेट्स बनाए जाएंगे और उसके आधार पर आगे जो एक क्लाइमेट चेंज है इसको नोटिस किया जाएगा। अब हिमाचल में हम लोग बहुत सारी ऐसी न्यूज़ देखते रहते हैं, क्योंकि देखो हिमाचल में बहुत सारे फॉरेस्ट हैं, बहुत सारे ग्लेशियर्स हैं, तो अभी ग्लेशियर्स मेल्ट कर रहे हैं और इस तरीके से गर्मी का हम लोग देख रहे हैं, रेनफॉल जो है वो माइनस नाइनटीन परसेंट का डेफिसिट इस साल हमें देखने को मिला है। तो इस तरीके से ये सारे इश्यूज़ को हमें सबसे पहले मॉनिटर करना होगा, हमें हमारे पास में कुछ डेटा होगा, फिर उसके ऊपर हम कुछ आगे स्टेप्स ले सकते हैं। लेकिन पहला स्टेप क्या है, डेटा को मॉनिटर करना। तो उसी के लिए यहाँ पर ये फेनोमेट स्टेशन लगाया गया है। कहाँ पर लगाया गया? हमीरपुर में, बाबा बालकनाथ में। तो आगे बढ़े हम लोग, अगली न्यूज़ कहती है पाइन नीडल्स के बारे में। अब हिमाचल में बहुत सारी फॉरेस्ट फायर्स होती हैं और यहाँ की जो आपकी आग लगती है वो ज़्यादा घातक होती है देन इन प्लेन्स, क्योंकि सबसे पहली चीज़ यहाँ पर बहुत जो आपकी हम कहें फायर ब्रिगेड्स हैं वो एकदम से नहीं आ सकती पहाड़ों के ऊपर, कहीं ऊपर पहाड़ पे घास घासनी में आग लगी हुई है तो बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो यहाँ पे आग बुझाना जो है वो काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है और उसमें एक अच्छा खासा रोल प्रोवाइड करती हैं आपकी ये पाइन नीडल्स, जो कि आपके चील के पेड़ हैं या हमारे चलाफू उसको वहाँ पे बोलते हैं ना। तो ये बड़े सूखे सूखे होते हैं और बहुत जल्दी आग पकड़ लेते हैं, या फिर अगर थोड़ी सी आग लगाई भी है तो बड़ी जल्दी से आग लाइक हवा से अगर पहुंच गई तो ये फिर बुझती नहीं है, चलती चली जाती है। तो इसी को यहाँ पर कम करने के लिए इससे यहाँ पर एक पॉसिबिलिटी एक्सप्लोर कर रही है स्टेट गवर्नमेंट, जो कि कंप्रेस्ड बायोगैस बनाई जाएगी। जितने भी आपके पाइन कोन्स हैं या पाइन नीडल्स हैं, जो चील के पेड़ हैं, इनमें जो लगा होता है उससे यहाँ पर कंप्रेस्ड बायोगैस बनाई जाएगी। तो सबसे पहला जो आपका ये हम लोग बात कर रहे हैं कि बायो ये आपका फॉरेस्ट फायर होती है, ये तो ख़त्म हो ही जाएगी, एज वेल एज हमारे साथ में एक हमारे पास और एक्स्ट्रा चीज़ रहेगी, दैट इज़ कंप्रेस्ड बायोगैस, जिसको बहुत सारी और चीज़ों में यूज़ किया जा सकता है। ठीक है, हिमाचल में अगर हम वैसे भी बात करें ना तो 90% जो आपकी फायर रहती हैं, ये फॉरेस्ट फायर्स होती हैं, ये ह्यूमंस की वजह से लगती है, इंटेंशनली या अनइंटेंशनली, वेयर एज जो 10% है वो नेचुरल रीजंस की वजह से लगती है। तो इसके लिए हम ये काफ़ी अच्छे से यहाँ पे कंप्रेस्ड बायोगैस को यहाँ पर यूज़ भी कर सकते हैं यूजिंग दी पाइन नीडल्स। आगे चलते हैं, आगे की बात है monal count rises to 176। अब क्या है, हमारा जो स्टेट बर्ड्स है उसका नाम है जूजू राना।
है ना, जो आपका वेस्टर्न ट्रोगोपैन है। तो इससे पहले जो है मोनाल हुआ करता था। तो अभी मोनाल की जो आपकी पॉपुलेशन है, अगर हम 2015-16 की बात करते हैं तो बहुत ज़्यादा कम हो गई थी, 90 कर बर्ड्स यहाँ पर बचे थे। तो ये जो है अब धीरे धीरे इंक्रीज कर रही है in Kullu national park, that is आपका ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क। तो ये आपका ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क है। ये सैंज और तीर्थन जो है 2010 में इनको भी ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क में ही यहाँ पर मर्ज किया गया, ठीक है। तो यहाँ पर जो है मोनाल की ये पॉपुलेशन जो है वो धीरे धीरे बढ़ती जा रही है, which is a good sign कि एक जो, जो भी स्पीशी है वो एक्सटिंक्ट नहीं होनी चाहिए। हम लोग जो है उसकी पॉपुलेशन को बैलेंस आउट करने की कोशिश करते हैं, तो उसी के लिए ये जो है इंक्रीज यहाँ पर कर रही है। ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क की अगर मैं बात करूँ तो ये यहाँ पर इम्पॉर्टेंट है। ये सेटअप किया गया था 1984 में, 99 में इसको नेशनल पार्क का दर्जा मिला और 2014 में ये UNESCO world natural heritage site यहाँ पर बन गया। तो इसमें जो है ये आपका इको डेवलपमेंट जोन भी है, जहाँ पर कुछ कुछ एक्टिविटीज़ जो हैं यहाँ पे रहने वाली कम्युनिटीज़ को अलाउ की गई हैं। वेयर एज फिर आपका जो proper great Himalayan national park का रीजन है, इसमें एक्टिविटीज़ जो है वो यूजुअली प्रोहिबिटेड रहती हैं, राइट। इसी के साथ हम लोग आगे बढ़ते हैं, integrated plans for two Ramsar sites discuss. अब हिमाचल में तीन रामसार साइट्स हैं। सबसे पहली आती है आपकी पोंग डैम, देन है रेणुका झील और आपकी चंद्रताल झील। तो हिमाचल में ये आपके इंपॉर्टेंट रामसार साइट्स हैं। रामसार हम लोग अलग से भी पढ़ते हो आप लोग, किस तरीके से वेटलैंड्स की इंपॉर्टेंस के बारे में बात करता है, ठीक है। तो वेटलैंड्स को हम लोग और क्या कहते हैं, इनको किडनीज ऑफ द अर्थ भी कहा जाता है। जैसे फॉरेस्ट को कहा जाता है हार्ट ऑफ द फॉरेस्ट, वैसे ही हार्ट ऑफ द अर्थ, वैसे ही वेटलैंड्स को किडनीज कहा जाता है कि ये प्रोसेस जो प्योरीफाई है वो यहाँ पे करती हैं। तो उनकी इंपॉर्टेंस के बारे में कि जो आपके रेणुका है और जो पोंग डैम लेक है, इनके लिए कुछ प्लान्स बनाए जा रहे हैं by the Himachal Pradesh state wetland authority and forest department. ये मिलके कि किस तरीके से यहाँ पर एक कॉन्फ्रेंस भी रखी गई, ऑर्गेनाइज किया गया कि इनकी इंपॉर्टेंस कैसे है, कितनी ज़्यादा है और कैसे इसको सेव किया जाए आने वाले टाइम में, उसके ऊपर बात की गई। डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट्स जो हैं क्या क्या यहाँ पर जो है डिफरेंट अपने गोल्स रख सकते हैं, ठीक। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं हम लोग, PRI that is Panchayati Raj institutions oppose power projects in Lahaul. अब हम लोग जानते हैं हिमाचल में ढेर सारी बिजली हम लोग उगाते उगाते नहीं बनाते हैं और प्रोड्यूस करते हैं, और वो क्या है, it is much more thankful. हमारे पास में पांच यहाँ पर नदियाँ बहती हैं, फिर उसके बाद में हमारे पास करीब 800 के पास में, 800 से ज़्यादा भी हो सकते हैं, ग्लेशियर्स हमें देखने को मिलते हैं, है ना। अभी इनसे बहुत सारा पानी बहता है और उनके ऊपर डिफरेंट डिफरेंट जो आपके पावर प्रोजेक्ट्स है वो यहाँ पर लगाए जाते हैं। लाहौल में जो पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस हैं उन्होंने मना किया है कि हम लोग को यहाँ पे और हाइडल पावर प्रोजेक्ट नहीं चाहिए। इसका रीज़न क्या है? रीज़न वही है कि ऑलरेडी यहाँ पर बहुत सारे प्रोजेक्ट्स जो हैं वो चल रहे हैं और ये they are disaster, as it says they are disaster for recipe for disaster, यानी कि अनस्टेबल इतने बड़े हिमालयाज पे जब हम लोग ग्रेट हिमालयन रेंज की यहाँ पर बात करते हैं, फिर धीरे से नीचे से आपकी धौलाधार भी जा रही है, पीर पंजाल भी है, ऊपर ट्रांस हिमालयाज हैं, है ना। तो इसकी वजह से ये पहले ही अनस्टेबल है, या फिर अगर थोड़ा सा भी कुछ चेंजेस आते हैं तो बहुत सारा हैवॉक यहाँ पर क्रिएट कर सकती है, बहुत ज़्यादा वल्नरेबिलिटी है, रिस्क फैक्टर्स जो है वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर हैं। सिस्मिक जोन की भी हम लोग बात कर सकते हैं कि अर्थक्वेक जो है उसकी पॉसिबिलिटी हिमाचल जो है जोन फोर और जोन फाइव में आपका यहाँ पर आता है। तो ये जितने भी आपके पावर प्रोजेक्ट्स बन रहे हैं ये काफ़ी ज़्यादा आने वाले टाइम में काफ़ी ज़्यादा रिस्क यहाँ पर लेकर आते हैं। तो इसी के लिए जो आपके लाहौल हैं वहाँ पर मना किया जा रहा है कि और पावर प्रोजेक्ट्स हम लोग को यहाँ पर नहीं चाहिए, इनकी वजह से जो लैंडस्लाइड्स, एवलांच और फिर आने वाले टाइम में अगर अर्थक्वेक आता है तो उसके रिस्क या फिर उसकी कॉन्सिक्वेंसीज के लिए हम लोग तैयार नहीं हैं। ठीक है, तो इसी के साथ में आगे बढ़ते हैं। अगली है जी that will rebrand handloom corporation as Himcraft. Basically नाम चेंज कर रहे हैं। हमारे पास में ऑलरेडी हमारी ये है Himachal Pradesh state handicraft and handloom corporation. ये है जो आपके जितना भी हैंडमेड हिमाचल में रहता है, हैंडलूम है, आपके शॉल, सॉक्स, लाहौली सॉक्स हो गई, बहुत सारी चीज़ें हमारे पास में हैं। वो सारा का सारा जो है इसमें आता है। आर्टिसन्स आ गए, उनके काम को किस तरीके से प्रोटेक्ट करना है, बहुत सारी स्कीम्स, वो सारा सारा है ना। इसको जो है रीब्रांड किया जाएगा हिमक्राफ्ट के नाम से। ब्रांडिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है जब हम लोग बात करते हैं बेचने की, है ना, जो दिखता है वो बिकता है। तो उसी तरीके से कि इनका जो काम है, काम तो ये खूबसूरत कर ही रहे हैं, दिखना भी चाहिए, उसके लिए उसको रीब्रांड किया जा रहा है एज हिमक्राफ्ट। जैसे हिमाचल को जाते हैं तब चंडीगढ़ से ऊपर को जाते हैं बाईपास पे दिखता है ना कि देवभूमि में आपका स्वागत है, तो वो क्या है, वो ब्रांडिंग है। वैसे ही अभी इसको हिमक्राफ्ट के तौर पर रीब्रांड किया जाएगा। आगे बढ़ते हैं, forest clearance for Una PGI centre. ये बहुत टाइम से पढ़ा रही हूँ मैं, एक साल से पढ़ा रही हूँ करीब। तो पीजीआई का एक सैटेलाइट सेंटर जो है वो ऊना में बनाया जाएगा। सैटेलाइट सेंटर क्या होता है, यहाँ से कुछ डॉक्टर्स जो पीजीआई के डॉक्टर्स हैं वो भेजे जाएंगे और हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो बेसिकली डेवलप किया जाएगा। तो काफ़ी टाइम से ये सेंक्शन हुआ है, अब इसकी फॉरेस्ट क्लियरेंस हुई है, आने वाले टाइम में धीरे धीरे बनेगा। नेक्स्ट है हमारा शिमला के डायरेक्टर नॉमिनेटेड फॉर फिप्रेस्की अवार्ड। तो एक बड़ी इंपॉर्टेंट फिल्म जिसको बहुत सारे अवार्ड्स अभी तक मिल चुके हैं, Tallinn Black Night Film Festival, best debut director from India और बहुत सारे अवार्ड्स यहाँ पर सिद्धार्थ जी को दिए गए। तो सिद्धार्थ चौहान है शिमला के, उन्होंने अमर कॉलोनी यहाँ पर ये मूवी बनाई जिसके लिए उनको ये अवार्ड्स दिए जा रहे हैं। अभी इसको आपका फिप्रेस्की है, इस अवार्ड के लिए भी नॉमिनेट किया गया है। तो जाने से पहले पेपर में लिख लेना है कि कौन कौन से अवार्ड इसको मिले हैं, सिंस बहुत बार ये पिछले साल में अगर हम देखें काफ़ी बार न्यूज़ में रहा है, तो गुड पॉसिबिलिटी कि ऐसे वाला कुछ पूछ ही लिया जाए। ठीक है जी। नेक्स्ट आ गया 150 करोड़ एड फॉर फार्मिंग अपग्रेड। ये बेसिकली हमारे पास में बहुत सारे एक्सटर्नली एडेड प्रोजेक्ट्स हैं, जिसमें से एक है आपका क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन प्रमोशन। तो इन प्रोजेक्ट्स में टाइम टू टाइम पैसा आता रहता है, जैसे कि ये जो है it is funded by JICA, that is Japan International Cooperation Agency. ये इसको फंड करता है और इसमें टाइम टू टाइम फंड्स जो है वो आते रहते हैं। तो ये बात क्या करता है, ये मैं अक्सर बताती हूँ। ये बात करता है, जैसा इसका नाम है, क्रॉप को डाइवर्सिफाई करने की, यानी कि सबसे पहला ज़्यादा से ज़्यादा एरिया हम लोग ने प्रोडक्शन वेजिटेबल्स हो गया या जो भी आपकी हम लोग बहुत सारी चीज़ें उगाते हैं उनके अंडर लाना है, लाइक फार्मिंग या एग्रीकल्चर या हॉर्टिकल्चर के अंडर एरिया को इंक्रीज करना है। दूसरी बात, सिर्फ एक चीज़, जैसे लोग जो है धान उगा रहे हैं तो एक ही चीज़ नहीं उगानी है, डाइवर्सिफाई करना है। जैसे अभी जो जिनको आपके वो दिया गया, पद्मश्री दिया गया, किसको दिया गया, तो वो थे आपके नेकराम जी। तो उन्होंने यही बात की है, उन्होंने बात की है कि अलग अलग नौ जो चीज़ें हैं वो हम लोग को लगानी है, तो वो भी आपकी डाइवर्सिफिकेशन का ही यहाँ पर प्रोसेस है। तो उसमें जितनी भी चीज़ें हैं, आपका इरिगेशन है, फार्म एक्सेस रोड है, मार्केटिंग, पोस्ट हार्वेस्ट, ये सारा का सारा जो एक इकोसिस्टम है उसको कैसे डेवलप करना है, इसके ऊपर ये प्रोजेक्ट यहाँ पर काम करता है, राइट। इसको दो फेजेस में शुरू किया गया। पहले फेज में सिर्फ पांच डिस्ट्रिक्ट थे, वो थे कांगड़ा, मंडी, ऊना, बिलासपुर और हमीरपुर। उसके बाद में जो है बाकी बारह के बारह डिस्ट्रिक्ट अभी इसमें जो है इन्वॉल्व कर दिए गए हैं। इसमें जो है आ, सभी को इसका फायदा यहाँ पर मिलता है। नेक्स्ट है हमारा unseasonal rain plays havoc with rabi crops in Himachal. ये ज़्यादा हम लोग जब भी इकोनॉमिक सर्वे आएगा या फिर आपका बजट आएगा उसमें भी हम लोग को मिल जाते हैं ये वाले स्टैट्स आने वाले टाइम में। अभी क्योंकि जब भी प्रॉपर तभी पता चलेगा, लेकिन ये तो सभी को पता है कि बेमौसम की बरसात हुई जिसकी वजह से राबी क्रॉप्स जो हैं उनको काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ। कितना एग्जैक्ट कितना हुआ ये हमें अगले साल जो है क्रॉप प्रोडक्शन जब हम लोग देखेंगे उसमें मिल जाएगा। नेक्स्ट आ गया हमारा जो है दैट इज ऑरेंज प्रोडक्शन.
ये है शिवा प्रोजेक्ट। तो एक और हमारे पास में प्रोजेक्ट है जिसका नाम है Himachal Pradesh sub tropical horticulture irrigation and value addition project, जो कि है शिवा। ये क्या बात करता है? ये बात करता है कि देखो हिमाचल में एप्पल बड़ा उगाया जाता है विच इज़ लाइक 81%, है ना। लेकिन हमारे पास चार एग्रो क्लाइमेटिक जोन है और एप्पल जो है सिर्फ यहाँ यहाँ जैसे होता है। तो हम क्या चाहते हैं? हम चाहते हैं कि ये जो इतना एरिया है हम इसका भी फ़ायदा उठाएं और यहाँ पर भी बगीचे बनाएं। अब जो शिवालिक्स हैं यहाँ पर क्या उग सकता है? यहाँ पर उग सकती है सिट्रस या खट्टी चीज़ें जो हैं, जैसे कि आपके टेम्परेट फ्रूट्स हो गए, सिट्रस फ्रूट्स यानी कि ऑरेंज, लिची, पीच, ये सारी की सारी चीज़ें। तो ये बोला हमने शिवा प्रोजेक्ट में इनको जो है ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर उगाना है। और अभी रिसेंटली हम यही बात कर रहे हैं कि आपका ये जो ऑरेंज है वो यहाँ पर उगाया जाएगा। क्वालिटी, अच्छी क्वालिटी के प्लांट्स फार्मर्स को दिए जा रहे हैं, स्ट्रॉबेरी हो गया और सारी चीज़ें जो हैं यहाँ पर लोगों को दी जा रही हैं ताकि वो उगाएं और फिर उसका जो फ़ायदा है फार्मर को पहुँच सके। नेक्स्ट हमारी न्यूज़ है government bans apple imports if its price is less than 50 per KG. अब इसको समझना है आसान से तरीके से। तो बेसिकली क्या है, हिमाचल जैसे हमने देखा 81% जो है एप्पल यहाँ पर उगाता है। अब क्या होता है कि हमारी अपनी एक मार्केट बनी हुई है, लेकिन जब बाहर से सस्ता एप्पल आता है, इंपोर्ट होता है, बहुत जगह से करते हैं, आपका ईरान से भी आता है, टर्की से आता है, तभी क्या होता है वो बहुत सस्ता आता है और मार्केट को डिस्क्रप्ट कर देता है। लोग क्या करते हैं, सस्ता वाला एप्पल खरीदते हैं, हमारा वाला जो है ख़राब हो जाता है। फिर वो जो फार्मर्स हैं या जो भी आपके हॉर्टिकल्चरलिस्ट हैं उनको यहाँ पर इसका नुकसान सहना पड़ता है। तो काफ़ी टाइम से यहाँ पर बोल रहे थे कि जो भी हम लोग इंपोर्ट करते हैं उसको बैन तो नहीं किया जाए, लेकिन एटलीस्ट उसके ऊपर कुछ ड्यूटीज़ लगाई जाए। अब क्या है, ईरान से जितना भी एप्पल आता है एफटीए ड्यूटी फ्री आता है, तो क्या होता है, सस्ता होता है। सस्ता होता है तो अगेन मार्केट में आके फार्मर्स को, हमारे वाले जो भी आपके हॉर्टिकल्चरलिस्ट हैं उनको परेशान करता है। तो इसी के लिए इसके ऊपर लगाया है MIP, that is आपका minimum import price. Minimum import price यानी कि पचास रुपए से कम का एप्पल जो है वो इंडिया में नहीं आएगा। इससे एक सिक्योरिटी मिल जाती है हमारे अपने वाले फार्मर्स को, जो आपके एप्पल ग्रोअर्स हैं उनको, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा मेहनत यहाँ पर करते हैं और इस तरीके से इनको जो है यहाँ पर हेल्प मिलता है। तो यही जो न्यूज़ है ये इसके बारे में बात कर रही है। अब हमारी आज की लास्ट न्यूज़ है stray cattle menace in Kangra, some farmers abandon fields. तो बेसिकली जो आपके आवारा पशु हैं वो ज़्यादा हो गए हैं, जिसकी वजह से लोगों ने अपने खेत उजाड़ छोड़ने शुरू कर दिए। अब हिमाचल में बड़ा है, कॉमन है ये कि अगर थोड़ा सा भी इशू आता है ना तो लोग क्या करते हैं, एग्रीकल्चर छोड़ देते हैं छोटी सी, क्योंकि हमारी इच्छाएं भी छोटी रहती है, छोटे से हम, छोटा सा हमारा घर हो, बाकी अपने थोड़ा बहुत खेती जो है वो की बहुत ज़्यादा बड़े लेवल पर नहीं की जाती है, है ना। तो सबसे पहले हम चाहते हैं कि लोग जो हैं वो फार्मिंग करते रहें, एग्रीकल्चर जो है वो करते रहें। और दूसरी बात ये, इसके लिए बहुत सारी जो आपके स्ट्रे एनिमल्स हैं इसके लिए बहुत सारी सब्सिडीज़ भी दी जाती हैं, जिसमें फेंसिंग के लिए पैसे दिए जाते हैं, सब्सिडी दी जाती है।
दूसरी बात, बहुत सारे एनजीओज हैं जो इसके लिए काम कर रहे हैं, लेकिन इतने ज़्यादा स्ट्रे एनिमल्स हो गए हैं कि इतना ईजी नहीं है सिर्फ एनजीओज को यहाँ पर हैंडल करना विदाउट दी गवर्नमेंट्स हेल्प। तो गवर्नमेंट को जो है यहाँ पर गौ सदन वगैरह बनाने में थोड़ा सा हेल्प अगर करे तो ईजिली यहाँ पर इसको मैनेज किया जा सकता है। और लोग क्या करते हैं, लोग अपने जो ये एनिमल्स हैं जब भी वो गाय दूध देना छोड़ देती है तो उसको बाहर छोड़ देते हैं। सो ये जो है सोसाइटी इतने बड़े लार्ज नंबर ऑफ एनिमल्स के लिए रेडी भी नहीं है, गवर्नमेंट को थोड़ा सपोर्ट जो है वो करना पड़ेगा। ठीक है जी, so that was it for today. I hope आपको ये लेक्चर हेल्प करेगा आपकी प्रिपरेशन में। बाकी I wish you all the very best and अच्छे से पढ़िए और अच्छे से पेपर दीजिएगा।